नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर बीए सेफ में 20 साल देश की सेवा करने के बाद जामबाज सिपाही संजीव रगुवनशी की आज घर वापसी हुई रिटायर्मेंट के बाद उनका जोरदार स्वागत किया गया परिवार सहित सेना के संगठन ने रेल्वे स्टेशन पहुचकर उनका जोरदार स्वागत किया और उनको बड़ी धूमधाम के साथ घर लेकर आए संजीव रगुवनशी का जगजगा जोरदार स्वागत हुआ घर पहुचने पर उनके माता पिता और पत्नी ने उनका स्वागत किया देश के जाबास सिपाई संजीव जी के साथ खड़े हैं और आज वो 20 साल अपनी सेवा देने के बाद घर बापसी करिए और देश के लिए जान नियुचावर करने के लिए बॉर्डर पर जो जाते हैं और वो लोटकर जाब आते हैं तो उसकी खुसी का ठिकाना नहीं रहे कि भॉज में जाना है चुछ में जब अधिया तो वहां पर दिल्ली में ट्रेनिंग की उसके बाद हम लोगों को यह नकसल अलाका भी मिला और माउबादी लाके यह मिले और मिल्टेंसी अलाके में हमने डूटी की सारी डूटी मेरी बॉर्डर किये बॉर्डर पर डूटी क का मेरा 20 साल साथ महीने का कारेबार बाकी मैं यही कहना चाहूंगा कि नए लड़कों को अच्छा स्कोप है और उनको ज्यादा ज्यादा देश की सेवा के लिए अग्रसर होना चाहिए और फोज में भरती होके देश का नाम रोसन करना चाहिए और अपने माता-पिता का और अ है कि वह अग्री बीर में जाएं और बहाँ पर जाके चार साल अपनी सर्विस करें और उसके बादा के सिविल में भी कई इसकोफ है उससे और कई जगे भी है जहां पे हम उसके तुरों दूसी जगे भी जा सकते हैं और अच्छा पैसा भी उसमें अगर बचाना चाहे तो अपना आगे का धंदा पानी भी कर सकता है तो इससे अच्छा कोई इसकोप नहीं होगा मेरे इसाब से अगनीवीर बहुत अच्छा है आपने देखा सीधा कहना है कि देश के जो यूबा है वो सेना में जाए और देश की सेवा करें अगनीवीर में भरती हो ताइम न्यूज के लिए गंजबाजाज विजरा गोईशी की रिपोर्ट